नमस्कार, R.Physicaleducationworld में आप सभी का स्वागत है। मैं विपिन अग्निहोत्री आपको बताने जा रहा हूं UPTET की आंसर की में कितने प्रश्नों पर आपत्ति है और जो आंसर की आई है उसमें कितना झोल है। UPTET की जो आंसर की आई है उस पर अभ्यर्थियों ने प्राथमिक स्तर पर चौवन बाउच प्राथमिक स्तर पर चवालीस प्रश्नों पर आपत्ति दर्ज कराई है और आपत्ति ऐसे समय में आई है, पता नहीं कैसे आयोग ने ये आंसर की तैयार कराई, पता नहीं क्या किया इसमें कि लगभग चौवन प्रश्नों पर आपत्ति आना बहुत बड़ी बात है। आज तक ऐसा कभी नहीं हुआ कि इतने प्रश्नों पर आपत्ति आए। ये पहली बार है कि प्राथमिक स्तर पर चौवन प्रश्नों पर आपत्ति, इसके लिए बहुत कड़ी मशक्कत करनी पड़ेगी UPTET को। और इसका मतलब ये होता है कि जब ये आंसर की जारी की गई तो इस पर क्या मंथन नहीं किया गया, क्या कैसे जारी कर दी इतनी सारी आपत्तियां होने के बावजूद भी। अब इस पर यह निर्णय लिया गया है कि जैसे इन आपत्तियों पर जो ऑफिशियल आंसर की अभी जारी होगी वो तेईस फरवरी को जारी करने की बात की जा रही है। तब तक इन आपत्तियों को निपटाना होगा, इनके सही आंसर ढूंढने होंगे और आंसर सही आंसर फाइनल करके आयोग को फिर जो ये आंसर की जारी करेगा वो फाइनल आंसर की तेईस फरवरी को जारी होगी। तेईस फरवरी को फाइनल आंसर की जारी होने के बाद पच्चीस फरवरी को इसका फाइनल UPTET का रिजल्ट भी डिक्लेयर कर दिया जाएगा। लेकिन फाइनल आंसर की आने के बाद अभ्यर्थियों के पास कोर्ट जाने का भी मौका बचा रहता है, क्योंकि जब इतनी प्रश्नों पर आपत्ति है तो निश्चित तौर पर आयोग कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जिन पर अभ्यर्थी कोर्ट भी जा सकते हैं। इसलिए पहले से ही सोच समझकर UPTET को अपनी जो ये आंसर की है इसको जारी करना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं किया गया। इसका खामियाजा समय बर्बाद करके अभ्यर्थी और सरकार दोनों को भुगतना होगा, जबकि चुनाव के ठीक बाद सुपर टेट परीक्षा होने की संभावना व्यक्त की जा रही है। ऐसे में इतने सारे प्रश्नों का गलत होना, ऊपर से ऑफिशियल आंसर की तेईस फरवरी को आएगी, देखते हैं तब उसमें आयोग क्या करता है।